हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel में जिसका नाम है Civilplusit techno. तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं गति शक्ति परियोजना के बारे में। गति शक्ति मास्टर प्लान क्या है इसके बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं, जो कि अभी रिसेंटली 13 अक्टूबर 2021 में भारत के प्रधानमंत्री द्वारा लॉन्च किया गया है। इसके बारे में प्रधानमंत्री जी ने 15 अगस्त 2021 को लाल किला पे भाषण देते हुए इस स्कीम के बारे में बताया था, जिसमें कि 100 लाख करोड़ रुपए का खर्चा होना है और इस परियोजना के अंतर इतना इंफ्रास्ट्रक्चर पे खर्चा किया जाएगा। इस परियोजना के अंतर्गत भारत के 16 मंत्रालय को सेपरेटली, जो कि सेपरेटली काम कर रहे हैं, उनको एक साथ में लाया जाएगा। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए आपको बता दूं, रोड डेवलपमेंट हो गया, एयर डेवलपमेंट हो गया, माइनिंग हो गया, सी डेवलपमेंट हो गया, या इंफ्रास्ट्रक्चर के जो भी कार्य हैं, जो 16 मंत्रालय अपने इंडिविजुअल कार्य करते थे, उन मंत्रालयों को इस परियोजना के अंतर्गत एक ही प्लेटफॉर्म पर लाया जाएगा, जो कि एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है। ये जो गति शक्ति परियोजना है ये एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है, जिसके अंतर्गत ये 16 मंत्रालय एक साथ मिलकर काम करेंगे। डिजिटल प्लेटफॉर्म होने के कारण आप इसे एक वेबसाइट भी कह सकते हैं, जिस पर 16 मंत्रालयों को रजिस्टर किया जाएगा और एक दूसरे के साथ कनेक्ट किया जाएगा। इस परियोजना के अंतर्गत 16 मंत्रालय को कहा गया है कि आप 2024-25 तक सोलह, सौ लाख करोड़ रुपए का निवेश आपने अपने अपने एरियाज़ में करना है। इस परियोजना के अंतर्गत जो 16 मंत्रालय इसमें रजिस्टर किए गए हैं जो और जो मिलकर काम करेंगे, उनको कहा गया है कि आपने एक दूसरे की मॉनिटरिंग करनी है। जैसे कि कहीं पर रोड का कार्य चल रहा है तो उसका इंफॉर्मेशन, उसका स्टेटस एयरपोर्ट मंत्रालय को पता होना चाहिए। वैसे ही अगर शिपिंग मंत्रालय में कोई शिपिंग मूवमेंट हो रही है तो उसका पता रोड डिपार्टमेंट को होना चाहिए। कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए 16 मंत्रालयों को कहा गया है कि आपको एक दूसरे पर नज़र रखनी पड़ेगी, एक दूसरे के कार्य स्टेटस का पता होना चाहिए, जिससे कि कनेक्टिविटी बढ़ेगी। इस कार्य को पूरा करने के लिए कैबिनेट सचिव का चयन किया जाएगा। जैसे कि आप जानते हैं, कैबिनेट सचिव भारत का सबसे बड़ा जो आईएएस अधिकारी होता है उसे कहा जाता है, जिसके अंडर 16 मंत्रालय के जो हेड या सचिव आईएएस अधिकारी होंगे वो मिलकर काम करेंगे, जिसका लक्ष्य यह है कि अगर कोई मंत्रालय किसी काम में कोई चेंज करना चाहता है या इम्प्रूवमेंट करना चाहता है तो उसे बाकी सचिवों से पूछना पड़ेगा और ज़रूरी होने पर ही काम में कोई चेंज किया जा सकेगा।
इस परियोजना के under ministry of road transport and highway को कहा गया है कि आपने दो लाख किलोमीटर का नेशनल हाईवे निर्माण करना है, जिसकी डेट 2024-25 तक है। इसके अलावा नेशनल हाईवे 5590 किलोमीटर जो कि फोर और छः लेन बनाई जाएगी कास्टर एरियाज़ में मिनिस्ट्री ऑफ रोड डिपार्टमेंट को ये भी आदेश दिए गए हैं, जिसकी कंप्लीशन डेट 2024 से 2025 के बीच में होगी। इसी परियोजना के अंडर नॉर्थर्न ईस्टर्न रीजन में आने वाले सेवन सिस्टर, जिसमें कि आसाम, मणिपुर, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, त्रिपुरा और मिजोरम आते हैं, इन सब की राजधानियों को आपस में जोड़ा जाएगा, जो भी कार्य 2024-25 तक कंप्लीट करना होगा। Ministry of road and transport highway को इसमें चार लेन और दो लेन नेशनल हाईवे बनाने के लिए कहा गया है। जैसे कि आप जानते हैं, जो ये सेवन सिस्टर्स हैं, इसमें जो प्रदेश आते हैं वो ज़्यादातर आपको पहाड़ ही मिलेंगे, जिसकी वजह से यहाँ पर फोर लेन पॉसिबल ना होने हो पाने की स्थिति में आपको दो लेन का निर्माण करना है। Ministry of road transport और हाईवे को ये कहा गया है कि आपको अगर दो लेन पॉसिबल नहीं होती तो आपको एक एडजस्टिव और एक एक्स्ट्रा रोड इसके साथ में व्यवस्था करनी पड़ेगी। इस परियोजना में पहले से चल रही योजनाएँ को भी जोड़ा जाएगा, जैसे कि भारतमाला परियोजना, सागरमाला परियोजना, उड़ान, इकोनॉमी जोन्स एंड रेलवेज़ को। इसके अलावा हॉस्पिटल, यूनिवर्सिटीज़, सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर को भी आपस में जोड़ा जाएगा, जिससे कि इंटीग्रिटी बढ़ाई जा सके। इस परियोजना के अंडर मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग को भी बढ़ाया जाएगा, जिसमें कि कार्गो शिप्स में लाए जाने वाले सामान की कैपेसिटी को बढ़ाया जाएगा। प्रेजेंट में एक कार्गो शिप बारह सौ बयासी million metric ton per annum है, जिसे बढ़ाकर 1759 मिलियन मैट्रिक टन पर एनम किया जाएगा। इसके अलावा कार्गो शिप की मूवमेंट्स को भी बढ़ाया जाएगा। वर्तमान में 74 मिलियन मैट्रिक टन कार्गो, जिसको बढ़ाकर 95 मिलियन मैट्रिक टन कार्गो की मूवमेंट को इंक्रीज़ किया जाएगा। गंगा नदी पर होने वाला कार्गो मूवमेंट को भी बढ़ाया जाएगा, जो कि अभी प्रेजेंट में वर्तमान में 9 मिलियन मैट्रिक टन कार्गो की मूवमेंट्स होती है, जिसे बढ़ाकर 20 मिलियन मैट्रिक टन कार्गो की मूवमेंट किया जा सकेगा। इस परियोजना के इस परियोजना के अंतर्गत भारत में नए 109 फार्मा मेडिकल डिवाइस क्लस्टर का निर्माण किया जाएगा और इन 109 फार्मा मेडिकल क्लस्टर को काम करने के लिए 13 पार्क बनाए जाएंगे। पार्क मीन्स उनके वहाँ पर लोग मिलकर कार्य करेंगे।
इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड किया जाएगा। इसी परियोजना के अंतर नब्बे टेक्सटाइल और मेगा टेक्सटाइल क्लस्टर का निर्माण किया जाएगा, जिसमें कपड़े से रिलेटेड काम किए जाएंगे, जिससे कि कपड़ा उद्योग में बढ़ोतरी होगी और इंक्रीमेंट या इंटीग्रेशन बढ़ेगी। इस परियोजना में मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज़ को 1600 मिलियन टन कार्गो रेलवेज़ के द्वारा पूरा करने का लक्ष्य 2024-25 तक दिया गया है। इस परियोजना के अंडर दो डिफेंस कॉरिडोर भी बनाए जाएंगे, जिसमें कि एक कॉरिडोर तमिलनाडु और दूसरा उत्तर प्रदेश में बनाया जाएगा। इस डिफेंस कॉरिडोर पर लगभग बीस हज़ार करोड़ का खर्चा होगा, जिसमें कि हर एक कॉरिडोर पर दस हज़ार करोड़ का खर्चा आएगा और इस कॉरिडोर से एक लाख सत्तर हज़ार का एक्सपोर्ट किया जाएगा, जिसमें कि पैंतीस हज़ार aerospace and defence goods service से किया जाएगा। वन सिटी वन ग्रिड के तहत शहरों में गैस पाइप का भी निर्माण किया जाएगा, जिसकी लंबाई पैंतीस हज़ार किलोमीटर है। ग्यारह इंडस्ट्रियल कॉरिडोर का निर्माण किया जाएगा, जो कि पच्चीस हज़ार एकड़ के क्षेत्र में बनेंगे। देश में अड़तीस इलेक्ट्रिक क्लस्टर बनाए जाएंगे। चार से पाँच साल में भारत में 200 से ज़्यादा नए एयरपोर्ट, हेलीपैड और वाटर एयरड्रोम बनाए जाएंगे इस परियोजना के अंडर। gati shakti yojana के अंडर टोटल 16 मंत्रालय अपने अपने एरियाज़ में इंडिविजुअली जो कार्य करते थे वो इस स्कीम के अंडर आकर 100 लाख करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट करेंगे, जिसमें कि आपके रोड्स, एयरपोर्ट्स, रेलवेज़, वाटर से रिलेटेड जो भी कंस्ट्रक्शन वर्क होगा, कोई इन्वेंशन होगी, इसके रिगार्डिंग बहुत सी चीज़ें इसमें की जाएंगी। और इस परियोजना के अंडर जो भी अभी पुरानी योजना चल रही है उनको लाया जाएगा और उनमें जितना भी खर्चा रहता है या जितना भी काम कम और बचता है उसको पूरा किया जाएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और मेरे आने वाले वीडियो को देखने के लिए फॉलो करिए और इसी तरह की वीडियो आपको इस चैनल पे मिलते रहेंगे। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। Thank you. और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ये काफ़ी ज़रूरी है।